Good morning friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज है 17 सितंबर और 17 सितंबर के सभी best top current affairs question with point to point section हम कंप्लीट करेंगे। उससे पहले अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। आप हमें ट्विटर, फेसबुक और इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक और इंस्टा की स्टोरी देखना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पर हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन और कोई भी इंफॉर्मेशन है जो आपको पता होना चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो भी आपको यहाँ प्राप्त होगी। आप इस लेक्चर या इससे पहले के किसी भी लेक्चर्स के लिए हमारी पीडीएफ फाइल भी ले सकते हैं official Telegram channel study with Neelam से। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्राप्त हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा आपने, शेयर और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। हाल ही में Indian council for culture relation का नया सांस्कृतिक प्रतिनिधि निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किए गए हैं फिल्म निर्माता विवेक रंजन अग्निहोत्री। कौन बने हैं? फिल्म निर्माता विवेक रंजन अग्निहोत्री को Indian council for culture relation का क्या बनाया गया है? सांस्कृतिक प्रतिनिधि बनाया गया है। ये central board of film certification के भी मेंबर हैं, याद रखिएगा, central board of film certification के मेंबर भी हैं। साथ ही जो हमारी Indian council for culture relation है, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी हमारे पहले जो शिक्षा मंत्री थे कौन? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है, तो उन्होंने इसकी स्थापना की थी, तो ये याद रखेंगे आप लोग। अदर ऑप्शन देखते हैं, बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो ये बने हैं राकेश अस्थाना। कौन बने हैं? राकेश अस्थाना। उत्पल कुमार ये बने हैं लोकसभा में सचिव। क्या बने हैं? लोकसभा में सचिव बने हैं, ठीक है, इन्हें याद रखिएगा, सेक्रेटरी बने। और अभिक सरकार ये बने हैं प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के president, press trust of India के प्रेसिडेंट। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने थॉमस कप और उबेर कप को कब तक के लिए स्थगित करने की घोषणा की है? ये दोनों ही होने वाले थे, लेकिन आप लोगों को पता है क्या चल रहा है, कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो बड़े प्लेयर हैं, बड़े देश हैं, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट होने से मना कर दिया। ओके, तो इसे क्या कर दिया गया, पोस्टपोन्ड कर दिया गया। और अब ये कब आयोजित होगा? तो ये 2021 में आयोजित होगा, याद रखिएगा। अब यहाँ से आपसे क्वेश्चन बनेगा कि थॉमस कप का संबंध किस खेल से, तो आपको याद रखना किससे, बैडमिंटन से। उबेर कप का संबंध किससे, तो बैडमिंटन से। ओके, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन थर्टी फोर में। हेडक्वार्टर आपको मिलेगा मलेशिया के कुआलालंपुर में। कुआलालंपुर मलेशिया में आपको इसका हेडक्वार्टर मिलेगा और इसके वर्तमान में जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं Paul Eric Hoyer Lions. Paul Eric Eric Hoyer Lions, ठीक है, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में निम्न में से किस राज्य में नमामि गंगे योजना और अमृत योजना के तहत कई योजनाओं का उद्घाटन किया गया है? तो राइट आंसर होगा बिहार में। बिहार में क्या किया गया है? अमृत योजना और नमामि गंगे योजना के तहत बहुत सारी योजनाओं का उद्घाटन किया गया, जैसे पटना में सीवरेज प्लांट की स्थापना की जाएगी, ओके, और अमृत योजना के तहत पानी से जुड़ी पेयजल की जो सुविधा है वो सीवरेज सिस्टम ये बनाया जाएगा, प्लस रिवर फ्रंट की जो योजनाएं हैं उनकी भी आधारशिला रखी गई है। ओके, तो कहाँ पर? बिहार में, क्योंकि बिहार में क्या आने वाले हैं? चुनाव आने वाले हैं। तो ये सारे पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। तो अब हम बात कर लेंगे बिहार की। तो बिहार के राजधानी क्या है? पटना है। राज्यपाल कौन है? फागू चौहान है। मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार है। और पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं अभी संजय करोल। कौन बने chief justice of Patna high court? Sanjay Karol. Sanjeevani app Covid 19 से जुड़ी जानकारियों के लिए किसने बनाया, किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये बिहार सरकार के द्वारा बनाया गया था। इंद्र वज्र ऐप किससे था? आप लोगों को पता होगा, बिजली गिरने से लगभग 300 से अधिक लोगों की मृत्यु हुई थी बिहार में, और उसके बाद ही ये इंद्र वज्र ऐप बनाया गया था, जिससे ये क्या करेगा, जो भी जिनके भी मोबाइल में ये ऐप होगा, एंड्रॉयड ऐप है, मोबाइल की पता चल जाएगा उन्हें कि 25 से 20 किलोमीटर के एरिया में बिजली गिरने वाली है, ठीक है, आ, मतलब 15 से 20 मिनट पहले ये जानकारी उन्हें प्राप्त हो जाएगी। तो ये भी कहाँ बनाया गया था? बिहार में। गरीब कल्याण योजना रोजगार योजना अभियान का प्रारंभ भी बिहार के खगड़िया जिले के अररिया गांव से किया गया था, तो ये भी आप याद रखेंगे। भागलपुर में पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र स्थापित किया गया है, कहाँ पर? बिहार में। और विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये है आपके पटना में, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये है पटना में। ओके, तो ये सारे पॉइंट हैं, आप इन्हें याद रखेंगे कहाँ से, ये हैं सभी बिहार से। ओके, बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। हाल ही में जारी ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक क्या रही? तो इस इंडेक्स में भारत की रैंक रही है 54। टोटल कंट्रीज कितनी थी? 56। 56 कंट्रीज में थे, भारत को मिली है 54 रैंक। ओके, इसे किसने जारी किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है हमारा।
तो जो ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स है इसे जारी किया गया है leading international property Knight Frank के द्वारा। ठीक है, ये क्या है? एक इंटरनेशनल प्रॉपर्टी कंसल्टेंसी कंपनी है। कौन सी फर्म है? कौन? नाइट फ्रैंक। इसी ने यह इंडेक्स जारी किया है। और इस लिस्ट में 56 में से टॉप पर कौन सा देश रहा है? तो टॉप पर रहा है टर्की। कौन सा रहा है? टर्की टॉप पर रहा है। तो ये भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में एडीबी ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किसे भारत का कंट्री डायरेक्टर नियुक्त किया है? तो भारत के कंट्री डायरेक्टर कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं टेको कोनिशी। कौन बन गए हैं? टेको कोनिशी। कहाँ के? भारत के कंट्री हेड। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने स्थान लिया है केनेकी योकोयामा। ठीक है, जो केनोकी योकोयामा है उन्हें दक्षिण एशिया विभाग का क्या बना दिया गया है? अब महानिदेशक बना दिया गया है। पहले क्या थे? केनोकी योकोयामा ये थे पहले भारत के कंट्री हेड। तो भारत के कंट्री डायरेक्टर किसे बना दिया गया है? तो ये बन गए हैं टेको कोनिशी। ठीक है, तो इन्हें आप याद रखेंगे। कल भी हमने एडीबी के बारे में पढ़ा था। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट दिख रहे हैं ये सभी एडीबी से रिलेटेड है और इन सभी को मैंने यहाँ रख दिया है। तो चलिए एक एक करके हम इन्हें देख लेते हैं कौन कौन क्या क्या पद पर है एडीबी में, एशियन डेवलपमेंट बैंक में। तो जो है मात्सुए असाकावा, ये जापान के हैं और ये हैं एडीबी के अध्यक्ष। ओके, अशोक लवासा ये हमारे पूर्व चुनाव आयुक्त हैं और ये हैं एडीबी में उपाध्यक्ष। समीर कुमार खरे ये बने हैं कार्यकारी निदेशक, मतलब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, कहाँ पर? एडीबी में। ये हमने कल ही देखा था। और टेको कोनिशी ये क्या बन गए हैं? तो ये भारत का कंट्री डायरेक्टर बन गए हैं एडीबी की तरफ से। ओके, अब देखिए जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है इसमें भारत क्या है? चौथा बड़ा शेयर धारक देश है और 2010 के बाद से सबसे ज़्यादा उधार लेने वाला देश भी कौन सा है एडीबी बैंक से? तो वो हमारा देश भारत ही है। ओके, एडीबी की स्थापना कब हुई थी? 1967 में। हेडक्वार्टर आपको मिलेगा मनीला फिलीपींस में। कहाँ मिलेगा हेडक्वार्टर? मनीला फिलीपींस में। और हम देख चुके हैं इसके अध्यक्ष कौन है? तो मात्सुगे असाकावा इसके अध्यक्ष कहाँ से हैं? जापान से। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं एडीबी से। इस एक क्वेश्चन में आपके 10 से 12 क्वेश्चन बनते हैं, तो ये सारे हम इन्हें यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कोरोना विजय रथ का शुभारंभ किया है? क्या होगा पहले ये समझ लीजिए। इस कोरोना विजय रथ में इसमें ये होगा कि जो कोरोना है उससे संबंधित जानकारियों को जागरूकता फैलाई जाएगी। द, द, मतलब दो गज की दूरी रखिए, मास्क पहनिए, सैनिटाइज का यूज कीजिए, बेवजह घर से मत निकलिए, ठीक है, भीड़ भाड़ भाड़ वाले इलाकों में मत जाइए। तो इससे इसके प्रति क्या करना, कोरोना वायरस के प्रति जागरूकता उत्पन्न करने के लिए और इसके माध्यम से विजय रथ के माध्यम से फ्री सैनिटाइज सैनिटाइजर और जो मास्क होता है वो वितरित किया जाएगा। तो ये किसने प्रारंभ किया? छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है? भूपेश बघेल के द्वारा इस योजना को हरी झंडी दिखाई गई है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद कर लीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं किसकी? छत्तीसगढ़ राज्य की। राजधानी क्या है? रायपुर है। राज्यपाल कौन है? तो अनुसुईया उइके हैं। भूपेश बघेल कौन है यहाँ के? तो ये मुख्यमंत्री हैं छत्तीसगढ़ के। गार्बेज कैफे, ये क्लिनिक नहीं है, क्लिनिक तो कहाँ पर है आपका? भोपाल में है। और कैफे कहाँ पर है? अंबिकापुर में, ठीक है। गार्बेज कैफे कहाँ मिलेगा आपको? अंबिकापुर में। ये देश का पहला गार्बेज कैफे है क्या? अंबिकापुर, छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में। ओके, महेंद्र शहीद महेंद्र कर्मा सामाजिक सुरक्षा योजना, ये छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो तेंदू पत्ता का संग्राहक लोग हैं, ठीक है, जो संग्रहित करते हैं, उनके लिए ये योजना प्रारंभ की गई थी। अटल नगर किसका नाम है? तो ये नया रायपुर जो है यहाँ का शहर, उसका नाम क्या कर दिया गया है? अब कर दिया गया है अटल नगर। जो चीफ जस्टिस कौन है रायपुर हाई कोर्ट के? तो ये हैं पी आर रामचंद्र मेनन, और ये भी अभी बने इसलिए इंपॉर्टेंट है, तो आप याद रखेंगे। ओके, इंद्रावती नेशनल पार्क आपको कहाँ मिलेगा? तो ये मिलेगा छत्तीसगढ़ में। कांगेर घाट, कांगेर वैली नेशनल पार्क या कांगेर घाटी नेशनल पार्क, ये भी मिलेगा आपको छत्तीसगढ़ में। और गुरु घासी दास नेशनल पार्क इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बन रहा है छत्तीसगढ़ का चौथा क्या? टाइगर प्रोजेक्ट। ओके, तो इससे भी आप याद रखेंगे कहाँ पर है ये घास, गुरु घासीदास नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ राज्य में। चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। ये है हमारे क्या डे। आज कोई डे नहीं है, कल डे आएगा, लेकिन इसके लिए रिवीजन के लिए मैंने रख दिया है, तो हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं। नारियल दिवस कब मनाया जाता है? 2 सितंबर को। और शिक्षक दिवस मनाया 5 सितंबर को। वर्ल्ड चैरिटी डे भी हमने मदर टेरेसा के बर्थडे पर कब मनाया? 5 सितंबर को। पहली बार international day of clean air for blue sky कब मनाया गया? 7 सितंबर को। 8 सितंबर को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, और इसकी थीम क्या थी? Literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. 9 सितंबर को मनाया गया पहली बार हमले से शिक्षा की रक्षा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस किसने मनाया है? और ये यूएनओ के द्वारा मनाया गया है, और उसकी थीम क्या थी? Protect education save a generation. Okay, next है हमारा विश्व आत्महत्या निषेध दिवस 10 जनवरी 10 सितंबर को मनाया गया, और इसकी थीम क्या थी? वर्किंग टुगेदर प्रिवेंट सुसाइड। 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया। 12 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय दक्षिण दक्षिण सहयोग संगठन दिवस मनाया गया। 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया गया। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतांत्रिक दिवस मनाया गया था। 15 सितंबर को ही मनाया गया engineering day sir Mokshagundam Visvesvaraya के जन्म दिवस पर, और उन्हें क्या कहा जाता है? Father of modern Mysore. Okay, Bharat Ratna कब मिला था इन्हें? 1955 में। और 16 सितंबर को क्या मनाया गया? विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस, और उसकी थीम क्या थी? Ozone for life. Ozone for life, thirty years, thirty five years of ozone layer protection. Okay, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने वित्तीय वर्ष 2021 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया है? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा एडीबी के द्वारा माइनस नाइन परसेंट। कितना अनुमान व्यक्त किया है एडीबी ने? माइनस नाइन परसेंट। ओके, देखिए अभी हम लोग पूरे दो वीक हो गए हैं जब से देख रहे हैं कि अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन अलग अलग रेटिंग एजेंसीज के द्वारा भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान व्यक्त किया जा रहा है। तो ये यहाँ पर हमने पूरा देख लिया है, एक बार हम इसे डिस्कस कर लेते हैं। एडीबी ने बताया nine percent, Standard and Poor's global rating ने कितना बताया ये भी बताया माइनस नाइन परसेंट, क्रिसिल ने भी क्या बताया है माइनस नाइन परसेंट। तो आपको तीनों याद रख लेना है एक बार में, ADB, Standard and Poor's global rating और आपका क्रिसिल, इन तीनों ने क्या बताया minus nine point nine percent. Okay, minus nine percent. अब देखते हैं हम गोल्डमैन सैक्स ने क्या बताया, तो इसने बताया minus fourteen point eight percent, minus fourteen point eight percent. Fitch rating ने बताया minus ten point five percent. S B I ने बताया है minus ten point nine percent, S B I ने minus ten point nine percent, India rating ने minus eleven point eight percent और एन एस जो हमारा नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस है उसने पहली तिमाही मतलब मार्च, अप्रैल, मई और जून के लिए जो बताई है हमारी जीडीपी की रे, रेट वो कितनी बताइए, ये बताइए माइनस का तेईस दशमलव नौ प्रतिशत। और एक और है यहाँ पर है ना, कौन सी है, मूडीज। मूडीज ने कितनी बताई है भाई, तो मूडीज ने बताई है आपकी eleven point minus eleven point five percent. किसने बताई है, मूडीज ने बताई है। तो ये सारी रेटिंग एजेंसियों के द्वारा भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट से जुड़े हुए अनुमान हैं, इन्हें अच्छे से याद रखिएगा आप लोग। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। निम्न में से किसे पेटीएम फर्स्ट गेम्स के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए? जो पेटीएम बैंक है उसी का ये एक प्लेटफॉर्म है गेम्स का, यहाँ पर सभी तरीके के जो गेम्स हैं वो खेले जाते हैं और उसी का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, सचिन तेंदुलकर को बनाया गया है। ओके, तो ये आप याद रखेंगे किसे, पेटीएम के ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है सचिन तेंदुलकर को। जो पेटीएम कंपनी है ये आईपीएल की ऑफिशियल एम्पायर, एम्पायर पार्टनर है, ठीक है। कौन, पेटीएम, किसकी, आईपीएल की, ठीक है, याद रखिएगा इसे। क्या है, आईपीएल की ऑफिशियल एम्पायर पार्टनर है और इसकी स्थापना कब हुई थी, 2010 में हुई थी पेटीएम की स्थापना। और इसके कौन फाउंडर कौन है, तो फाउंडर याद रखिएगा पूछे जा चुके हैं पेटीएम के फाउंडर ये हैं विजय शेखर शर्मा। कौन है, विजय शेखर शर्मा। हेडक्वार्टर आपको मिलेगा पेटीएम का नोएडा में। और इसके जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में वो कौन है अध्यक्ष, तो वो है अमित नैयर। अध्यक्ष कौन है पेटीएम के वर्तमान में, प्रेसिडेंट कौन है, अमित नैयर। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। निम्न में से किसके द्वारा Jinnah his success failure and role in history book लिखी गई है, तो यहाँ पर राइट आंसर होगा इश्तियाक अहमद। किसने लिखी ये पुस्तक, इश्तियाक अहमद के द्वारा लिखी गई है, Jinnah his success failure and role in history, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे।
और यहाँ पर जो अर्जुन सुब्रमण्यम है, इन्होंने क्या बुक लिखी थी? इन्होंने लिखी थी इंडियाज वॉर 1972 से 2022। ओके, श्रीधरन पिल्लई ये मेघालय के राज्यपाल हैं और इनके द्वारा लिखी गई थी कोरोना कविता काल नामक पुस्तक। ओके, और गौरी खान की बुक कल ही हमने देखी थी, my life in design, my life in design. Okay, तो ये सारी बुक्स भी आप यहाँ से याद रखेंगे। हाल ही में आईपीएल टीम राजस्थान रॉयल्स का ब्रांड एम्बेसडर निम्न में से किसे, किसे बनाया गया है? तो राजस्थान रॉयल्स के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं सैन वॉर्न। कौन बन गए हैं? सैन वॉर्न बन गए हैं। ये मेंटोर के रूप में काम करेंगे, ठीक है। कौन? शेन वॉर्न टीम मेंटोर। और इनके कोच कौन है? तो इनके कोच हैं राजस्थान रॉयल्स के एंड्रयूज मैकडोनल्ड, एंड्रयूज मैकडोनल्ड, उनके साथ ही ये मेंटोर के रूप में काम करेंगे। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे किसे? शेन वॉर्न को। ग्रेट लर्निंग ने अपना ब्रांड एम्बेसडर निम्न में से किसे बनाया है? तो ये ग्रेट लर्निंग के ब्रांड एम्बेसडर बन गए कौन? विराट कोहली। कौन बन गए? विराट कोहली बन गए हैं ग्रेट लर्निंग के ब्रांड एम्बेसडर। ओके, तो ये था हमारा आज का क्या क्वेश्चन सेक्शन। अब हम करेंगे point to point section complete. तो भा-, सुभाष कामत भारतीय विज्ञान परिषद के अध्यक्ष बनाए गए हैं, ठीक है। विज्ञापन मानक परिषद, ये मानव नहीं है मानक है। Anil Jain all India tennis association के अध्यक्ष बने हैं। साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा 2021 में साइकिलिंग सम्मेलन की मेजबानी की जाएगी, कहां पर? बेंगलुरु में। 2021 में भारत ब्रिक्स खेलों की मेजबानी करेगा। किसने बताया था ये? केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू द्वारा ये जानकारी दी गई थी। 2021 में टोक्यो ओलंपिक का आयोजन होगा और भारत की तरफ से इसके गुडविल एम्बेसडर कौन है? सौरभ गांगुली हैं। FIFA under 20 men's world cup का आयोजन 2021 में कहाँ होगा? इंडोनेशिया में होगा। कहाँ होगा? इंडोनेशिया में। फीफा अंडर 17 महिला भारत में आयोजित होगा। फीफा, अ, अंडर 17 महिला विश्व कप का जो आयोजन होगा वो कहाँ होगा? भारत में होगा 2021 में। फीफा अंडर 17 पुरुष विश्व कप का आयोजन कहाँ होगा? पेरू में होगा। दक्षिण अमेरिकी देश है पेरू। पेरू की कैपिटल क्या है? Lima. ICC match T twenty world cup का आयोजन कहाँ होगा? 2021 में, तो ये भारत में करेगा, ठीक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन भारत में होगा 2021 में। ये सभी आगामी प्रतियोगिताएं वर्ष 2021 की हैं, इसलिए आप याद रखिएगा। 2021 में क्रिकेट वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? न्यूजीलैंड में। कहाँ किया जाएगा? न्यूजीलैंड में। मधुबनी पेंटिंग किस राज्य से संबंधित है? बिहार राज्य से संबंधित है। जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट कहाँ मिलेगा आपको? बिहार राज्य में। देश का पहला डॉल्फिन शोध केंद्र पटना बिहार में। बिहार का शोक किसे कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा हॉस्पिटल कहाँ बन रहा है? बिहार में बन रहा है। कोसी मोची नदी परियोजना को मंजूरी प्राप्त हो गई है। बिहार दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और 22 मार्च को ही विश्व जल दिवस भी मनाते हैं।
राकेश अस्थाना बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने। Aveek Sarkar press trust of India के अध्यक्ष बने। उत्पल कुमार क्या बन गए? लोकसभा सचिव बन गए। और राज्यसभा के दोबारा उप उप सभापति कौन बने हैं? हरिवंश नारायण बने हैं। अर्जुन सुब्रमण्यम द्वारा फुल स्पेक्ट्रम इंडियाज वॉर 1972-22 लिखी गई है। ओके, कोरोना कवि, कविता काल श्रीधरन पिल्लई द्वारा लिखी गई बुक है। अमेजिंग अयोध्या नीना राय द्वारा लिखी गई बुक है। अमेजिंग अयोध्या किसने लिखी है? नीना रॉय ने। पढ़ाई तुहार द्वार योजना कहाँ प्रारंभ हुई? छत्तीसगढ़ में प्रारंभ हुई है। पढ़ाई तुहार द्वार पोर्टल भी छत्तीसगढ़ में ही प्रारंभ किया गया था इसी योजना के लिए। ठीक है, घर माय लाए, माय हाउस माय स्कूल, ये योजना मध्य प्रदेश सरकार ने चलाई थी, उसी तरीके से ये छत्तीसगढ़ सरकार ने चलाई थी। इंदिरा वन मितान योजना छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा प्रारंभ की गई थी। इंदिरा रसोई योजना राजस्थान सरकार ने प्रारंभ की थी। देश की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत का आयोजन किस राज्य में हुआ? छत्तीसगढ़ में किया गया। पशुधन न्याय योजना छत्तीसगढ़ राज्य में प्रारंभ की गई थी। रोजगार संगी मोबाइल ऐप छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा लॉन्च किया गया था। पुलिस कर्मियों के लिए स्पंदन योजना क्यों प्रारंभ की गई थी? ये स्पंदन योजना पुलिस कर्मियों में तनाव के लेवल को कम करने के लिए। होम डिलीवरी के लिए क्या घर को सामान तक, सामान को घर तक पहुंचाने के लिए कौन सी सीजी हार्ट एप्लीकेशन लॉन्च की गई थी छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा। छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री अजीत जोगी जी जो थे उनका निधन हो चुका है। ठीक है, छत्तीसगढ़ सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना प्रारंभ की है। तो ये सारी योजना आप छत्तीसगढ़ से याद रखेंगे। ब्रेटली ऑनलाइन स्पोर्ट्स अड्डा के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ड्वेन ब्रावो वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर एस बी ओ के एस बी ओ टॉप के ब्रांड एम्बेसडर बनने वाले पहले क्रिकेटर हैं। रोहित शर्मा स्पोर्ट्स आईवियर ओकले के ब्रांड एम्बेसडर हैं। आईआईएफएल फाइनेंस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर हैं और La Liga Spanish football club है इसके भी ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो इनको याद रखेंगे आप। कियारा आडवाणी मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर बनी है। आयुष्मान खुराना यूनिसेफ के एडवोकेट सेलिब्रिटी बने हैं और मानुषी छिल्लर ये 2017 की मिस वर्ल्ड हैं और एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर बनी हैं। तो ये था हमारा आज का पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन। और आज का क्वेश्चन है आपके लिए, हाल ही में रिचर्ड सी हॉलब्रुक विशिष्ट उपलब्धि पुरस्कार या डिटॉन लिटरेरी पीस प्राइज 2020 के विजेता निम्न में से कौन बने हैं? ये हैं आपके ऑप्शन, ऑप्शन डी इसमें से मिस है। ओके, तो काम चला लीजिएगा आप लोग, आज ये मिस्टेक हो गई है। हाँ, और कल का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि हाल ही में जापान के प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं, तो वो बने हैं Yoshihide Suga, Yoshihide Suga. Okay friends, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने में कोई कंजूसी मत कीजिएगा, और अगर आप लाइक करना भूल गए हैं तो अभी वीडियो को लाइक कीजिए और अभी शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, have a great day and take care.